You are most welcome at our channel LajawabKhana SwadKa Nazrana. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं लाई हूँ shakarkand की एकदम नई रेसिपी sweet potato balls या shakarkand ki balls, जो खाने में बहुत टेस्टी और सॉफ्ट होती हैं। इसे बनाने में दो से तीन इंग्रेडिएंट्स ही लगेंगे जो आपके घर में मौजूद है और इसे बनाना बहुत आसान है और यकीन जानिए बड़े तो बड़े बच्चे भी बहुत शौक़ से खाएंगे। चलिए फिर ये टेस्टी सी shakarkand balls बनाना शुरू करते हैं। Shakarkand ki balls बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है आधा किलो shakarkand और इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था। Shakarkand को बॉईल करने का आज मैं बहुत ही बेहतरीन तरीका बताने जा रही हूँ, जिससे कि shakarkand के न्यूट्रिएंट्स और उसकी मिठास बिल्कुल भी कम नहीं होंगी। तो यहाँ एक कुकर में मैंने थोड़ा सा घी डाल दिया है। आप चाहें तो ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन सरसों का तेल या मूंगफली का तेल, इस तरह से बहुत खुशबू वाला तेल ना डालें। अब इसमें हम बारी-बारी से अपनी shakarkand को रख देंगे। आप चाहें तो एक लेयर या दो लेयर shakarkand की लगा सकते हैं इसमें। इस मेथड से shakarkand को आप जब बॉईल करेंगे तो आप देखेंगे कि इसकी मिठास भी नहीं कम हुई है और न्यूट्रिएंट्स भी इसके नहीं निकलेंगे। और अब मैंने एक मोटा कपड़ा लिया है, आप चाहें तो कोई किचन टॉवल ले लें और उसको इस तरह से पानी में डिप करेंगे और फिर निचोड़ लेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा दबा कर नहीं निचोड़ेंगे, थोड़ा पानी इसमें रहने देंगे, बस टपकता ना रहे। अब इस गीले कपड़े से अच्छी तरह से हम shakarkand को कवर कर देंगे, ढक देंगे। अच्छा, आप कुकर का ढक्कन लगा देंगे और हम इसे चूल्हे पर चढ़ा देंगे और फ्लेम को मीडियम रखेंगे। अच्छा, मीडियम फ्लेम पर हम इसे तब तक रखेंगे जब तक कि इसमें थोड़ी-थोड़ी सी स्टीम बनने ना लगे। अब कुकर में देखिए थोड़ी-थोड़ी स्टीम आने लगी है, तो हम गैस को बिल्कुल स्लो कर देंगे और इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए बिल्कुल स्लो फ्लेम पर पकने देंगे। पंद्रह मिनट हो गए, अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और फ़ौरन से कुकर नहीं खोलेंगे। इसकी स्टीम जब अपने आप से रिलीज़ हो जाएगी सारी, तब हम खोलेंगे। स्टीम सारी निकल गई है तो अब हम कुकर खोलेंगे। कपड़ा अभी गर्म होगा तो संभाल कर निकालें, किसी चीज़ से पकड़ कर निकालें। और दिखाती हूँ मैं आपको, देखिए एकदम सॉफ्ट अच्छी तरीके से ये गल गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे, थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, फिर हम इसे छीलेंगे। Shakarkand थोड़ी ठंडी हो गई है कि हम हाथ लगा सकें, तो मैं इसे छील ले रही हूँ। तो सारी shakarkand हम इसी तरह से छील लेंगे। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और फ्रेंड्स और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, तो इससे मुझे और भी अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने की इंस्पिरेशन मिलती है। सारी shakarkand मैंने छील ली है, अब हम इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। Shakarkand में रेशे होते हैं जो बॉल्स में फिर अच्छे नहीं लगेंगे, तो इसलिए हम एक छन्नी लेंगे और उसमें इस तरह से इसको हम छान लेंगे। इस तरह से छन्नी में मैश करते जाएंगे तो रेशे सारे अलग हो जाएंगे। तो इस तरह से हम shakarkand में से रेशे अलग कर लेंगे।
और इस तरह से बहुत ही आसानी से shakarkand में से रेशे हम अलग कर सकते हैं। और अब हम shakarkand में कुछ फ्लेवर्स डालेंगे जिससे ये और भी टेस्टी बनेगा। तो यहाँ हम ले रहे हैं सबसे पहले दो टेबल स्पून पिसी हुई चीनी। फिर मैं बॉल्स में एक बढ़िया सी फ्लेवर और खुशबू के लिए डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून छोटी इलायची पिसी हुई। अच्छा, फिर मैं इसमें डाल रही हूँ बाइंडिंग के लिए दो टेबल स्पून मैदा। अब इन चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और आगे ज़रूरत लगेगी तो फिर हम इसमें और मैदा ऐड कर लेंगे। अभी ये थोड़ा गीला लग रहा है तो मैं इसमें वन टेबल स्पून मैदा और डाल रही हूँ। अब फिर हम इसे मिक्स करेंगे। मिक्स हो गया है तो फिर हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून ऑयल। आप चाहें तो घी या ऑयल कोई भी चीज़ डाल सकते हैं। अब ऑयल को इस मिक्सचर में हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर हमें इसकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा गीली लगेगी तो हम इसमें एक टेबल स्पून मैदा और डालेंगे। अभी ये थोड़ा सॉफ्ट लग रहा है तो मैं इसमें वन टेबल स्पून मैदा और डाल रही हूँ।
अच्छा।
Shakarkand balls को एक प्यारा सा कलर देने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो पिंच ऑरेंज फ़ूड कलर। अच्छा, कलर आप चाहें तो पहले ही डाल दें जब हमने शक्कर डाला था, तो इससे मिक्सिंग आसान हो जाती है। और ये देखिए हमारा बढ़िया सा डो तैयार हो गया है। तो अब हम इसका छोटा-छोटा पोर्शन लेंगे और छोटे-छोटे से बॉल्स बना लेंगे। बहुत बड़ी बॉल्स ना बनाएं वरना अंदर कच्चा रह सकता है। और इस तरह से हम इसकी एक स्मूथ सी बॉल तैयार कर लेंगे। दो तीन इंग्रेडिएंट से बनी shakarkand की ये नई रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिएगा। इसे बनाना भी आसान है और ये खाने में बहुत अच्छी लगती है। बच्चे तो इसे बहुत शौक से खा लेते हैं। shakarkand बहुत फ़ायदे की होती है और बच्चों को ऐसे खिलाना तो बहुत मुश्किल काम है। तो इस तरह से कुछ अट्रैक्टिव और टेस्टी सा बना देंगे तो बच्चे भी इसे शौक से खा लेंगे। तो देखिए मैंने सारी बॉल्स रेडी कर ली है। तो अब हम चलते हैं इसको फ्राई कर लेते हैं। तेल को मैंने मीडियम हीट पर गरम कर लिया है। अब हम इसमें अपनी बॉल्स को डाल देंगे जितनी आसानी से आ जाएं। तो आप चाहें तो एक एक बॉल्स इस तरह से डालें या फिर छन्ने में लेकर के पाँच छः बॉल्स इकट्ठे डाल दें। अच्छा, हाई फ्लेम पर इसको फ्राई नहीं करिएगा, मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे जिससे अंदर तक ये अच्छे से पक जाए। अच्छा, बॉल्स डालने के बाद 30 से 40 सेकेंड हम बिल्कुल इसमें चम्मच नहीं चलाएंगे और उसके बाद हम इसे अच्छे से उलट पलट कर हर तरफ गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और ये देखिए कितना प्यारा गोल्डन कलर आया है। तो इस तरह से हमारी shakarkand की बॉल्स फ्राई हो गई है तो हम इसे निकाल लेंगे। तो बस इसी तरह से बाकी की बॉल्स भी फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी, मीठी मीठी और सॉफ्ट shakarkand balls रेडी हैं। shakarkand बहुत फ़ायदे की होती है और बच्चे जो shakarkand नहीं खाते वो भी इसे बहुत शौक से खाएंगे। तो इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके भी बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो इस रेसिपी को लाइक शेयर ज़रूर करिए और साथ ही आपके अपने चैनल LAJAWAB KHANA SWAD KA NAZRANA को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल के आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए, तो इससे आपको हमारी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएंगे। तो मिलते हैं बहुत जल्द एक और लाजवाब रेसिपी के साथ। Thank you very much for watching.